हाय गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे ही होंगे। सो, चलिए अपने मेन पॉइंट की तरफ चलते हैं। तो what is rhodium, यानी rhodium kya hai और rhodium ka आविष्कार kisne kiya है और जो इसका उपयोग होता है कहाँ होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये rhodium kya hai? Rhodium जो है रासायनिक तत्व है। ये एक रासायनिक तत्व है जो मेंडलीव की आवर्त सारणी में ग्रुप नंबर नाइन और ब्लॉक डी में दर्शाया गया है। अभी रासायनिक तत्व होता क्या है गाइस, मैं हर वीडियो में बताता जा रहा हूँ कि रासायनिक तत्व होता क्या है। रासायनिक तत्व वो होता है जो नेचुरली हमें मिलता है, यानी तरफ से हमें वो तत्व प्राप्त होता है, उसी को ही हम रासायनिक तत्व बोलते हैं। जैसे सोना, लोहा और, और धातु हैं, उनको जो है हम बना नहीं सकते, हम उनसे ही मैन्युफैक्चर और प्रोडक्शन कर सकते हैं। ठीक है, आइए अब देखते हैं इसकी पहचान कैसे करेंगे हम। तो कहीं जो इसका सिंबल है वो आर एच, परमाणु क्रमांक 45, परमाणु भार 102.90 और इसका फुल नेम जो है rhodium है। और ये देखने में silvery white metallic and solid होता है। इसका आविष्कार जो है 1803 ईस्वी में विलियम हाइड वोलस्टोन ने किया था। rhodium एक अक्रिय संक्रमण धातु है जो कि प्लेटिनम ग्रुप का ही एक मेंबर है और उन्नीस सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर यह मेल्ट होता है, यानी गलता है, और तीन हज़ार छह सौ पचानवे सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर यह उबलता है। और गाइस इसे उबालने में काफ़ी टाइम खर्च हो सकता है। तो चलिए बात करते हैं अब यूजेस के बारे में, यानी उपयोग के बारे में। तो गाइस मैं आपको बता दूं 80% जो है ये कारों के अंदर यूज़ होता है और वो किस तरह से होता है मैं आपको बता देता हूँ। कन्वर्टर होते हैं, आपने कन्वर्टर देखे होंगे कारों के अंदर लगे हुए हैं, जो कि उसके आसपास जो गैस होती है नाइट्रोजन ऑक्साइड, उसको ये कम करता है कन्वर्टर। ठीक है, और वो कन्वर्टर जो है उसके अंदर ही ये rhodium यूज़ होता है। और ऑप्टिक फाइबर और ऑप्टिकल दर्पण में भी इसका यूज़ होता है। अब ये ऑप्टिक फाइबर क्या होता है?
तो गाइज़ मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूँ, उसके ज़रा से ही मैं आपको समझाऊंगा। एक दिन रोमन सोचने लगा कि भाई यहाँ से पानी वहाँ कैसे पहुँचाया जाए। वो भी एक साइंटिस्ट है जिसने पाइप का आविष्कार किया था। तो उसने सोचा कि क्यों ना एक पाइप बनाया जाए जिसके ज़रिए से एक जगह से दूसरी जगह हमारा वाटर ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो रोमन्स ने जो है पाइप को ही बना दिया और एक जगह से दूसरी जगह वाटर को ट्रांसफ़र कर दिया, जो कि ये एक पाइप आविष्कारक रोमन्स जो है ये भी एक साइंटिस्ट है जिसने पाइप का आविष्कार किया है। अब ये ऑप्टिक फाइबर भी एक वायर होती है जिसके अंदर हम जैसे पाइप है ना, उसके अंदर वाटर जा रहा है, बट अब जो ऑप्टिक फाइबर वायर होती है उसके अंदर हमारी लाइट गुजारी जाती है। जो कि आपने देखा होगा, आपने नेट चल रहा है, यहाँ से वहाँ चल रहा है और आप फाइल सेंड कर रहे हो कहीं को या किसी चीज़ को, और इसकी वायर की जो होती है, मतलब हमारा जो बाल होता है ना उसका यानी टेन पॉइंट मान के चलो, इतना बारीक उसके अंदर फाइबर यानी प्लास्टिक की वे बनी होती है, प्लास्टिक या ग्लासेस की वायर बनी होती है और उसके अंदर ही ये रोशनी जाती है, ठीक है। और इसी तरह से हमारा आदान प्रदान उस वायर के ज़रिए से होता रहता है, तो उसे ही हम ऑप्टिक फाइबर कहते हैं। आई होप कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और जो कुछ पूछना है आपको हमसे वो कमेंट सेक्शन में मालूम कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।